नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel technical Uttar Pradesh में। आज के वीडियो में फाइनली मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने realme c33 के फ़ोन में navigation button को चेंज कैसे करेंगे और जो है अगर आप अपने फ़ोन में साइड back button लगाना चाहते हैं तो कैसे लगाएंगे, पूरी नेविगेशन सेटिंग मैं आपको बताने वाला हूं। सबसे पहले दोस्तों आपको अपने फ़ोन में सेटिंग ओपन करना होगा। सेटिंग ओपन करने के बाद आप लोग यहाँ पे सबसे लास्ट में चले आइए। यहाँ पे एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा सिस्टम का। यहाँ आप देख सकते हैं सिस्टम का ऑप्शन है नीचे की तरफ। सिस्टम के ऑप्शन पर आप लोग क्लिक कर दीजिए। सिस्टम के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद अगर ऐसा इंटरफेस मिलता है navigation bar का, नीचे की बटन अगर आप लगाए हैं तो navigation bar का ऑप्शन जरूर मिलेगा, वरना दूसरा भी तरीका बता रहा हूँ। यहाँ पे इस पर आप लोग navigation bar पर क्लिक करेंगे। जो भी स्टाइल में आपको navigation bar चाहिए, लेफ्ट साइड क्लिक करके बैक आना है तो सबसे ऊपर वाली पर क्लिक करिए, दूसरे नंबर पर क्लिक करेंगे तो राइट साइड क्लिक करके बैक आ पाएंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं पूरी नेविगेशन सेटिंग आप लोग कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे ऊपर देखेंगे जेस्टर का ऑप्शन मिलता है। जेस्टर के ऑप्शन पे आप लोग क्लिक करेंगे बैक आने के बाद, और सबसे ऊपर सिस्टम नेविगेशन का ऑप्शन मिलता है, इस पर आप लोग क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ आप देख सकते हैं जेस्टर नेविगेशन का ऑप्शन मिलता है। अब तीनों नीचे की navigation button hide हो जाएंगी और आप स्लाइड करके जो लेफ्ट राइट से स्लाइड करके जो साइड back button होती है वो अप्लाई हो जाती है, आप स्लाइड करके बैक आ पाएंगे। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। आप वीडियो को दो बार देखिए, अगर आपको समझ में नहीं आया वीडियो को स्लो करके देखिए, आपको पूरा समझ में आ जाएगा कैसे मैं कह रहा हूँ। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, हो सकता है शायद मैंने फास्ट बता दिया हो। तो सबसे पहले सिस्टम में जाना है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, पहले अगर जेस्टर लगाए हैं तो जेस्टर यहाँ पे दिखाई देगा और यहाँ पे जेस्टर को थ्री बटन कर देंगे तो आप लोग बैक आएंगे तो फिर आपके फ़ोन में navigation button का ऑप्शन दिखाई देगा। यहाँ आप देख सकते हैं navigation bar का, अगर navigation bar लगा है तो navigation bar का ऑप्शन दिखाई देगा, जेस्टर लगाए हैं तो जेस्टर दिखाई देगा। तो आप लोग देख लीजिए ध्यान से वीडियो और अपने फ़ोन में चेंज कर सकते हैं इस तरीके से। वीडियो इंपॉर्टेंट लगे तो वीडियो को लाइक करना दोस्तों बिल्कुल ना भूलें।